अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को knowledge 4 care.
तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Bacillinum के बारे में। अब इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या साइड इफेक्ट है, कैसे लेना है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए ये जो मेरे पास Bacillinum है ये sbl की है और अगर हम इसके प्राइस से शुरुआत करें तो एक सौ चालीस रुपये में ये आपको तीस एम एल मिलती है। तो देखिए प्राइस समय के अनुसार बढ़ती रहती है, तो जो आज की प्राइस है वो इधर मैंने आपको बताया है। और इस Bacillinum को आपको कहाँ से खरीदना है, तो देखिए इसको आप कोई भी homeopathic मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हो, क्योंकि ये जो है एक homeopathic मेडिसिन है, तो कोई भी homeopathic मेडिकल स्टोर से आप खरीद सकते हो या फिर आप ऑनलाइन भी खरीद सकते हो। तो ऑनलाइन खरीदना है तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से क्लिक करके आप इसको घर बैठे बैठे मंगा सकते हो। अब बात करें इस sbl Bacillinum में क्या है, तो देखिए इसमें इंग्रेडिएंट जो होता है ना Bacillinum ही है और इसकी जो पोटेंसी है 1m या फिर आप 1000 ch भी बोल सकते हो। तो इसमें बहुत सारी पोटेंसी आती है, 200 भी आती है, 30 भी आती है। तो बीमारी के अनुसार इसकी जो है ये आपको पोटेंसी चेंज करनी होती है। तो इधर हम पहले बात कर लेते हैं इसके फ़ायदे के बारे में या फिर किन किन कंडीशन में हम इसको ले सकते हैं। तो देखिए ये मेडिसिन जो है अगर आपको सांस लेने में तकलीफ़ होती है या फिर आपको tb है या फिर पहले कभी tb हुई थी या फिर आपको asthma है, दमा का रोग है, तो उसमें ये काफ़ी फ़ायदा करती है ये Bacillinum आपकी मेडिसिन। अब इसके अलावा देखिए lungs में कोई प्रॉब्लम है या फिर lungs में इन्फेक्शन है तो उसमें फ़ायदा करती है। इसके अलावा आपने देखा होगा कि ओल्ड एज में जिनकी उम्र ज़्यादा हो जाती है तो उनको जो है सांस लेने में तकलीफ़ और आपने देखा होगा उनको खांसी चलती रहती है, बार बार खांसी चलती रहती है। अगर आपकी उम्र ज़्यादा हो गई है तो ख़ास तौर से 60 साल के बाद इस प्रकार से प्रॉब्लम होती है, बीच बीच में उनको खांसी चलती रहती है। या फिर ऐसा भी होता है कि पहले कभी tb हुई थी तो tb के कारण जो है आपके lungs थोड़े से जो है कमज़ोर हो जाते हैं, तो उसमें भी जो है आपको बीच बीच में खांसी चलती रहती है, खरखर की आवाज़ आती है। तो इस प्रकार से अगर आपको दिक्कत है तो ये काफ़ी असरदार आपके लिए मेडिसिन हो सकती है। इसके अलावा lungs में या नाक में म्यूकस जो है बनना, बलगम बनना, जैसे कि मैंने बताया कि खरखर की आवाज़ आना, उसमें फ़ायदा करती है। अब इसके अलावा इसके और भी फ़ायदे हैं, इसके skin में भी फ़ायदे हैं। जैसे कि अगर आपको एक्जिमा है, दांत खाज खुजली है तो उसमें भी फ़ायदा करती है। अब इसके अलावा इसके और फ़ायदे हैं, जैसे कि दस्त लग रहे हैं अगर आपको तो दस्त में फ़ायदा करेगी। कॉन्स्टिपेशन है, kabz होता है तो उसमें भी फ़ायदा करेगी। या फिर आपके पेट में दर्द है, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम सही नहीं है तो उस कारण कई बार या तो फिर कॉन्स्टिपेशन, उसमें ऐसा भी होता है कि पेट हमारा दर्द करता है तो उसमें भी फ़ायदा करती है। तो इतने सारे इसके फ़ायदे हैं Bacillinum के। तो इधर जो इसके मेन मेन फ़ायदे थे उनके बारे में मैंने आपको बता दिया है। ख़ास तौर से खांसी के लिए काफ़ी अच्छी है, जिनको lungs की कुछ प्रॉब्लम है तो उसमें एक बार ज़रूर आप लेकर देखें, उसमें बहुत लोगों को इससे फ़ायदा मिला है। डोज के बारे में बात करें तो देखिए इसको हफ्ते में आपको केवल एक बार लेना होता है और इसको आपको 4 ड्रॉप लेना है और डायरेक्ट जो आपकी जीभ होती है, टंग है, उसमें आपको इसके चार ड्रॉप ले लेना है। अब आपकी इधर जो टंग होती है ना वो क्लीन और साफ़ होना चाहिए। तो इस प्रकार से इसको केवल हफ्ते में एक बार लेना होता है, इसको डेली लेने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है ना तो मैं इधर बोलना चाहूँगा कि आप 200 पोटेंसी वाली मेडिसिन लें। ये 1M वाली है, मतलब 1000 CH वाली इसको ना लें, आप 200 वाली लें अगर ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है तो, क्योंकि प्रॉब्लम के अनुसार ये जो है पोटेंसी डिसाइड होती है। अब इधर जो है मेल फीमेल कोई भी ले सकते हैं, लेकिन बच्चों को देना है या फिर प्रेगनेंसी में लेना है तो बिना डॉक्टर की सलाह से इसको नहीं लेना है। अब साइड इफेक्ट इसका कुछ भी नहीं है तो घबराने वाली बात नहीं, बिल्कुल आप इसको ले सकते हो। अब कोई दूसरी मेडिसिन आपकी पहले से चल रही है, मान लीजिए एलोपैथिक हो, homeopathic हो या फिर कोई आयुर्वेदिक हो, तो ये कोई भी मेडिसिन बंद करने की ज़रूरत नहीं है। सभी मेडिसिन को आप ले सकते हो और इसको भी आप चला सकते हो। अब इसको कब तक लेना होता है तो देखिए ये भी डिपेंड करता है आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर। तो एक से तीन महीने तक आप इसको लेकर देख सकते हो बेस्ट रिजल्ट के लिए, और इसको आप लंबे समय तक भी ले सकते हो, लेकिन लंबे समय तक लेना है तो एक बार डॉक्टर से सलाह कर लेंगे तो बेहतर रहेगा। अब फ़ायदा कब तक मिलेगा तो ये भी डिपेंड करता है आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर, आपको कितनी समस्या है। तो इसको मैं बोलना चाहूँगा कि एक महीने कम से कम लीजिए। अब एक महीने में कितने बार, चार बार हो जाएगा क्योंकि हफ्ते में एक बार लेना है। तो एक महीने आप लेकर देखिए, आपको ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा या रिजल्ट इसका मिलेगा। अब इधर मैं कुछ एडवाइस भी दूंगा जो कि आपको फॉलो करना है, जैसे कि अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, इसके अलावा जंक फूड, मीठा, ऑयली, बाहर का खाना पीना ये सब बंद करना है, मसाले वाला खाना, इसके अलावा लहसुन, प्याज, कॉफ़ी, हींग, इन सब से आपको दूर रहना है। और आपको हेल्दी डाइट, एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखना है। और इसके अलावा आप थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करिए, एक्सरसाइज के अलावा आप योगा वगैरह भी कर सकते हैं। तो ये मेरी आप एडवाइस फॉलो करिए और साथ में इस Bacillinum को लेते जाइए तो आपको अच्छा और जल्दी रिजल्ट मिलेगा। तो इधर मेरा वीडियो खत्म होता है, और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 care.